तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं नए ऐप परमिशन के बारे में, जो कि samsung के मोबाइल में one U I three point zero या थ्री पॉइंट वन अपडेट के बाद आया, या कह सकते हैं एंड्रॉयड इलेवन अपडेट के बाद वहां पर ऐप परमिशन के अंदर एक नया फीचर को ऐड कर दिया गया है, या कह सकते हैं नए फीचर को वहां पर ऐड कर दिया गया है। तो ये नए फीचर क्या हैं, कैसे आप वहाँ पर उसको ऐप परमिशन में यूज़ कर पाएंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ ऐप परमिशन के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर मेरे साथ बहुत सारी ऐप इंस्टॉल है, तो मैं आपको किसी ऐप की परमिशन में ले जाता हूँ। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप कोई सी भी ऐप को थोड़ी देर प्रेस करके रखेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है आई वाले बटन पर, आपको दिख रहा होगा ये ऐप का आई बटन बटन दिख रहा होगा आपको, उस पर आई वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप आई वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको जाना है परमिशन वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा यहाँ जैसे ही आप परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ जितनी भी ऐप ने परमिशन ली होगी वो मिल जाएगा। तो सबसे पहले ये ऊपर अलाउड सेक्शन है और नीचे डिनाइड सेक्शन है। तो सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ ऊपर पे। तो ये मेरे इंस्टाग्राम की ऐप है, तो मैंने यहाँ पर कैमरे पे देखा, मैंने यहाँ पर सेट करके रखा है allow only while using this app. मतलब कि ये जो पहले वाला जो ऑप्शन है दोस्तों, ये एंड्रॉयड टेन में या बोल सकते हैं वन you आई 2.5 में ये ऑप्शन नहीं आता था, ये एंड्रॉयड इलेवन में आया है, या वह आप बोल सकते हैं वन you आई 3.1 में ये अपडेट आपको ये वाला नया फीचर को ऐड किया गया। पहले क्या होता था, अलाउ और डिनाई का ऑप्शन, यहाँ पर आपको मिल रहा है only allow only while using this app. मतलब दिस ऐप को जब आप यूज़ करोगे जब ही ये आपका कैमरा को यूज़ कर पाएगा, मतलब कि बैकग्राउंड में ही आपके बिना आउट आपके परमिशन ये यूज़ नहीं कर पाएगा, जो कि अच्छा है। प्राइवेसी रिलेटेड यहाँ पर और देखेंगे तो कॉन्टैक्ट में भी आपको यहाँ पर ऐसा मिलेगा, मतलब कुछ ही कुछ में जैसे लोकेशन है, जो मेनली चीज़ है लोकेशन पे आपको मिल रहा है allow only while using this app, मतलब जब आप अपने ऐप को यूज़ करोगे जब ही आपका ये आपका ये ऐप को यूज़ करने वाला है। तो ये आपको हर ऐप की पर्टिकुलर जाके परमिशन को आपको सेट करना पड़ेगा और वहाँ पर आप उसको मैनेज कर पाएंगे कि कौन-कौन सी ऐप। और सबसे नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक बहुत ही शानदार जो फीचर है नीचे मिल रहा है, remove permission if app is not used. ये भी लेटेस्ट अपडेट के बाद जोड़ा गया है, मतलब इसको आपको इनेबल करके रखना है, मतलब कि to protect your data if the app is unused for a few month the following permission will be removed, camera, contact, file, media, location. मतलब कि अगर ये वाली ऐप मैंने ज़्यादा टाइम बाद यूज़ नहीं, मतलब दो एक महीना या दो महीना मैंने अपने मोबाइल में इसको इंस्टॉल तो करा हुआ है बट यूज़ नहीं करी, परमिशन भी दे रखी है, मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो एक से दो महीने बाद इसकी सारी परमिशन हट जाएंगी और इसको जब मैं यूज़ करूँगा उसके बाद मुझे दोबारा इसको परमिशन देना पड़ेगा, फिर ही मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। तो ये भी लेटेस्ट फीचर में जोड़ा गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो मेन मेन सी जो आपकी परमिशन है वहाँ पर आपको ये फीचर मिल जाएगा, only while app in use, like microphone पे भी आपको ये फीचर मिल रहा है। तो यहाँ पर आप किसी भी ऐप की जाएंगे, लाइक अब मैं यहाँ पर फेसबुक में चले जाता हूँ, मेरे को यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर आई पे बटन पर जाना है, आई पे बटन के जाने के बाद यहाँ जाना है परमिशन पे। तो आप देखेंगे इसने भी कैमरा लिखा हुआ है, तो आपको सब पे यही सिलेक्ट करना है, only while app in use, मतलब कि जब भी आप इसको यूज़ करें तो ही आपके ये चीज़ों को यूज़ कर पाए, परमिशन ले पाए, लोकेशन को, माइक्रोफोन को, तो ये आपको वहाँ पर सेट कर लेना है। और सबसे ज़रूरी बात, आपको नीचे वाला जो ऑप्शन है इसको तो यूज़ ऑन करके ही रखना है, ताकि जब भी आपको ये ऐप ऐसी हो जिनको आप यूज़ ना करें लॉन्ग टाइम, तो ऑटोमेटिकली उसकी परमिशन रिमूव हो जाए। तो बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों। और अगर आपको देखना हो कि इकट्ठी कौन-कौन सी ऐप ने आपकी परमिशन ले रखी है, लाइक कैमरा कौन-कौन सी ऐप परमिशन ले रहे हैं, तो उसके लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी, आपको प्राइवेसी नाम का एक ऑप्शन मिल रहा होगा, सेटिंग मिल रही होगी प्राइवेसी नाम से, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आपको मिल रहा है परमिशन मैनेजर। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन मार्क पे, तो आपको इसके बारे में बता देगा क्या क्या है, लाइक बाहर करेंगे आप क्वेश्चन मार्क में बता देगा क्या चीज़ है, what are the app permission allow और डिनाई, आपको उसके बारे में डिस्क्राइब किया हुआ है। चाहे तो आप ये पढ़ सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर वही लिखा हुआ है कि आपको परमिशन को फालतू की जो ऐप है आपको लगता है कि वो यूज़ नहीं करती है तो उनको परमिशन नहीं देना चाहिए। तो आप यहाँ पर आ जाएंगे परमिशन मैनेजर पे, यहाँ पर आपको सारी ऐप के बारे में एक एक चीज़ मिल जाएगी। लाइक कैमरा है तो कैमरे की जो परमिशन है कौन कौन सी ऐप ले रखी है, आप बोल सकते हैं कैमरा को कौन कौन सी ऐप यूज़ कर रही है, तो आपको ये सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। आप अलाउ और डिनाई यहीं से कर सकते हैं। मैंने अलाउड गूगल को ऑलवेज अलाउ कर रखा है, बाकी जो ऐप से मैंने यहाँ पर कर रखा है allowed only while and use, while in use, मतलब कि जैसा कि मैंने बताया, तो आप यहाँ से भी उसको मैनेज कर सकते हैं। और ये जो नीचे होंगी वो मैंने डिनाई कर रखे हैं। तो आपको एक एक ऐप को परमिशन अच्छे से देना है ताकि कोई भी आपकी बैकग्राउंड में कोई फालतू की चीज़ हो ना सके। या तो दोस्तों आपको परमिशन हमेशा अच्छी, मतलब आपको लगता है कि वो ऐप यूज़ की है या बोल सकते हैं ऐसी कोई ऐप है जिसको कैमरे की ज़रूरत नहीं है और वो कैमरे की परमिशन ले रही है, तो आप उसको डिनाई कर दीजिए ताकि वो बैकग्राउंड में कोई भी आपका डेटा को एक्सेस ना कर पाए या डेटा को आपके मोबाइल से लेफ्ट या लॉस्ट ना कर पाए। तो ये आपको एक एक आपको चीज़ की मिल जाएगी, माइक्रोफोन की, लोकेशन की, फ़ोन्स की, फिजिकल एक्टिविटी की, एसएमएस की। तो आपको यहाँ पर एक एक चीज़ को ऐप को कर लेना है। और सबसे ख़ास बात जो कि मैंने पहले ही बताया, आपको ऐप के अंदर जाके उसको ऐप परमिशन में जाके उसको सबको always allowed while in use पे ही क्लिक करना है जाकि ताकि कोई भी बैकग्राउंड में आपकी कोई भी ऐप या कोई भी ऐप आपकी परमिशन ना ले रखे, लाइक माइक्रोफोन या कैमरा या फाइल एक्सेस यूज़ ना कर सके आपके बैकग्राउंड में। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।